Guys, Doctor Devendra Rathore here, welcome to Modern Health and Nutrition. Iron deficiency anemia यानी आयरन की डेफिशिएंसी से आपको क्या सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। आयरन एक तरह से देखा जाए तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है आपकी बॉडी के लिए। अगर बात करें इसका एक सिम्टम्स अगर देखें आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया से लेकर इसका शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ तक इसके इतने सारे सिम्टम्स हमें देखने को मिलते हैं और कई लोग इनसे ग्रसित रहते हैं लेकिन उन्हें पता भी नहीं चलता, ठीक है। लेकिन इसका जो असर होता है, इसका असर हमारे हार्ट से लेकर हमारे लंग्स से लेकर हमारे हर वाइटल ऑर्गन और ब्रेन तक पर पड़ता है, ठीक है। तो आज उसी विषय पर बात करेंगे कि अगर आपको आयरन की डेफिशिएंसी है तो आपको क्या क्या सिम्टम्स देखने को मिल सकते हैं और आप उसे किस तरह से करेक्ट कर सकते हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन दबा दीजिए ताकि आने वाली अपडेट आपको मिलती रहे। सबसे पहली चीज़ अगर हम बात करें आयरन हमारी लिए क्या काम करता है। आयरन एक तरह से हीमोग्लोबिन, जो हीमोग्लोबिन होता है बॉडी के अंदर, जिसे हम बोलते हैं ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटीज़ होती है रेड ब्लड सेल से, उसका फॉर्मेशन करता है। तो ऑक्सीजन अगर आपका आयरन की डेफिशिएंसी होगी तो आपको सबसे पहला मेन सिम्टम्स क्या लगेगा, वीकनेस और टायर्डनेस, ठीक है। आपको हमेशा वीकनेस और टायर्डनेस लगती रहेगी, आपका हीमोग्लोबिन कम रहेगा तो आपको जो ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी रहेगी वो कम हो जाएगी, साथ ही आपकी रेड ब्लड सेल्स कम हो जाएगी, तो आपको हमेशा वीकनेस टायर्डनेस लगेगी। सडन एकदम से टायर्डनेस लग सकती है, सडनली आपको चक्कर आ सकते हैं, ब्लैकआउट्स लग सकता है, ठीक है। तो ये कुछ सिम्टम्स हमें आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया वाले पेशेंट्स में देखने को मिलते हैं या जिनमें आयरन की डेफिशिएंसी होती है। ये पहला मेन सिम्टम होता है। दूसरे सिम्टम्स के बारे में अगर हम बात करें तो आपकी पेल स्किन, पेल हमारी बॉडी के अंदर अगर हम देखें तो हमारे हाथ ये देखते हैं, हमारी हथेली ये रहती है, रेड दिखती है, आपकी जीभ देखते हैं, टंग देखते हैं, लिप्स देखते हैं, आंखों के नीचे हम इस तरह से पेशेंट्स की आंखें देखते हैं तो उससे भी हमें मालूम पड़ जाता है कि उन्हें आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया है या नहीं है। आयरन की डेफिशिएंसी होने पर ये स्किन की जितनी भी हमारी टिश्यूज़ मेम्ब्रेन्स होती हैं वो पेल दिखने लग जाती हैं, येलोइश दिखने लग जाती हैं, एक तरह से देखा जाए तो रेडनेस उसकी ख़त्म हो जाती है, ठीक है। तो ये एक मेन सिम्टम्स हमें देखने को मिलता है। तीसरा बहुत महत्वपूर्ण सिम्टम है डिजीनेस और एक तरह से देखा जाए तो फॉरगेटफुलनेस एक तरह से पेशेंट को हमेशा बनी रहती है। डिजीनेस आयरन का वही एक मेन रोल रहता है कि वो क्या करता है, आपकी बॉडी के अंदर जितनी भी ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटीज़ होती है वो पूरी मेंटेन करता है, नए आयरन मतलब जितनी भी न्यू आरबीसीज होती है उसका फॉर्मेशन करता है, इसलिए हमें आयरन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। Fourth point, shortness of breath. Shortness of breath का मेन कारण यही होता है कि जब भी आपका आयरन लेवल नॉर्मल से कम हो जाता है तो आपको शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ लगने लग जाती है। क्यों लगने लग जाती है? आपने एक चीज़ देखी होगी कि आपके पास एक काम करने के लिए आप देखेंगे सौ लोग हैं और उस काम को वो इजीली कर पा रहे हैं, वहीं पर अपने पास पचास लोग रह गए, ठीक है। तो आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया में भी यही होता है, हीमोग्लोबिन कम होता है और ऑक्सीजन की मात्रा हमें ज़्यादा चाहिए होती है, तो उस वाली कंडीशन में हमें शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ का अनुभव होता है, ठीक है। पांचवा पॉइंट है ड्राई स्किन और ड्राई हेयर, ठीक है। आयरन की कमी के कारण आपका हेयर लॉस बढ़ता है। मैक्सिमम नंबर ऑफ पेशेंट जिनको आयरन की डेफिशिएंसी होती है उन्हें फीमेल पैटर्न और मेल पैटर्न हेयर लॉस होने की संभावना बढ़ जाती है। स्किन जो रहती है वो ड्राई रहती है और साथ ही अगर हम देखें इसका जो असर होता है हमारी पूरी बॉडी की स्किन पर पड़ता है और ड्राइनेस होने के कारण इन्फेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। छठे पॉइंट के बारे में बात करते हैं, इन्फेक्शन प्रोन होना, मतलब इन्फेक्शन ज़्यादा होने की संभावना आपकी बॉडी में बढ़ जाती है, क्योंकि क्या होता है कि आपकी बॉडी में कहीं पर इस्चेमिक चेंजेस आने की संभावना होती है, जिसकी वजह से आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया के कारण आपकी बॉडी के अंदर इजीली इन्फेक्शन होने की संभावना बढ़ जाती है। सातवां point related to your mind, आपका एक तरह से देखा जाए तो मूड और जो हमारा एक डिप्रेशन, एंजाइटी, ये सब चीज़ें और जितने भी मैक्सिमम हैप्पी हार्मोन्स होते हैं उनका प्रीकर्सर होता है आयरन। तो आयरन की कमी के कारण आपको डिप्रेशन, एंजाइटी होने की संभावना रहती है, इसलिए आयरन की मात्रा आपकी डाइट में अच्छी होना चाहिए। आठवां पॉइंट है इसका एक वियर्ड क्रेविंग, ठीक है। कई लोग आयरन की डेफिशिएंसी के कारण है ना, कुछ लोगों में एक क्रेविंग्स होने लग जाती है, ठीक है। कुछ लोग है ना मिट्टी खाने लगते हैं, कुछ लोग ऐसी नॉन फूड आइटम्स की क्रेविंग होती है, उसे पीका सिंड्रोम कहते हैं, वो आयरन डेफिशिएंसी के कारण होता है। अब बात करते हैं अगर आपको आयरन डेफिशिएंसी है तो आप क्या करें। अगर आपको आयरन डेफिशिएंसी है तो सबसे पहले आप अपने डॉक्टर को दिखाएं कितना आयरन है, कितना आपको आयरन की रिक्वायरमेंट है, उसके अकॉर्डिंग डॉक्टर आपकी तय करेगा कि आपको कितने आयरन की रिक्वायरमेंट होती है। डेली अगर आयरन का इंटेक देखें तो चौदह पॉइंट आठ ग्राम्स ऑफ आयरन की आपको रिक्वायरमेंट होती है, जो कि हमारी डेली डाइट और न्यूट्रिशन से इजीली मिल सकता है। दालें हो गई, हरी सब्जियाँ हो गई, अंडा हो गया, फिश हो गई, चिकन हो गया, ठीक है, इन सब से आपको आयरन भरपूर मात्रा में मिल सकता है, लेकिन आपको प्रॉपर आपकी डाइट को मैनेज करना आना चाहिए। डेयरी प्रोडक्ट्स में भी आयरन की आयरन थोड़ी बहुत मात्रा में रहता है। साथ ही अगर आप iron rich food ले रहे हैं तो विटामिन सी या सिट्रस फ्रूट भी आप लें ताकि आयरन का एब्जॉर्प्शन प्रॉपर होता रहे, ठीक है। तो ये एक टिप्स होती है जो कि आप उसे फॉलो करें अगर आपको आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया है तो, ठीक है। तो ये था मेरा view Particular iron deficiency से आपको क्या क्या सिम्टम्स देखने को मिलते हैं।
था मेरा view on that.
तो मैंने आपको टॉप एट सिम्टम्स बताए हैं। इन सिम्टम्स को आप नज़रअंदाज ना करें, आपको जैसी सिम्टम्स दिखते हैं आप अपने डॉक्टर से चर्चा करें और आयरन के लिए जो भी ट्रीटमेंट होता है वो स्टार्ट करें। होप सो ये वीडियो ज़रूर आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, ताकि आने वाली हर नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। साथ ही आपका जो भी क्वेश्चन हो आप कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं और आप मुझसे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए और इंस्टाग्राम पे भी आप अपने क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। Thank you so much guys. जय हिंद, जय भारत।